नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है सौरव और आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल स्टेडी टाइम लाइनर्स पे आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टन होने वाला है क्योंकि आज मैं आपको बता हूँगा कि आप सही तरके से काउंसलिंग में अपनी चोईस को कैसे फिल कर सकते हो कौन सा हो सही तरीका है कौन सा हो पैटरन है जिसकी मदद से आपके कहते हैं काउंसलिंग में आपके अपनी चोईसों को फिल कर सकते हो तो फ्रेंड ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टन होने वाला में होगी उसके बाद जो दूसरी काउंसलिंग होगी आपकी 8 अक्टूबर से 10 अक्टूबर के बीच में होगी उसके बाद तीसरी काउंसलिंग जो होगी 14 से 16 अक्टूबर के बीच में होगी और जो आपकी फाइनल काउंसलिंग के जो डेट है वो दो अक्टूबर तक ही है तो फ्रेंड यह था आपका काउंसलिंग का स्केडियूल तेक यह फ्रेंड काउंसलिंग का मतलब सिर्फ और सिर्फ एक होता है filling of choice into the desirable order मतलब अपनी choice को fill करना desirable order में फ्रेंड यह जो desirable order सब्दे इसी में students काफी जलतियां कर जाते हैं और बाद में जब काउंसलिंग का result आता है तो फ्रेंड उन्हें पस्ताना बढ़ता है फ्रेंड काउंसलिंग में सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ होती है कि अपनी choice को आप fill कर रहे हो कि आपको मालीजे कि आपको पूसा में चाहते हो काउंसलिंग में लेकिन फ्रेंड सबसे जदा गलति यहां पर यह कर जाते है कि मालीजे कि आपको सबसे ज़्यादा जो चाहिए होगा वो मतलब आपको सबसे ज़्यादा महतव है या फिर आप preference करते हो PUSA में Civil Engineer की और उसे आप भरदेते हो सबसे last में उससे उपर आप मतलब अलग-अलग चीचा भरदेते हो मतलब गुरु नानक में यह चीए वो चीए लेकिन जो आप सबसे ज़्यादा प्रिफर करते हो जिस सीच को वो सबसे लाश्ट में भरते हो तो फ्रेंड वहीं पर गलती हो जाती है क्योंकि फ्रेंड मैं आपको बता देना चाहूंगा जो इसका ओर्डर होता है जो जो आप प देखेगा कि आपने सबसे लाश्ट में क्या वरा है वो उपर से नीचे तक देखता हुआ आता है तो फ्रेंड इसलिए आपको वो गलती नहीं करनी है जो मैंने आपको बताया और यहां पर भी देखिए मैं आपको बताता हूं मान लिजे कि फ्रेंड आपने यह पांच ची अपने या फिर जो सीट प्रोवाइडर है तो आपको डेगा नहीं तो फ्रेंड अगर मान लिजे कि आपने पूसा में सिविल इंजिनियर सबसे जाधा प्रेफर करते है और इसको आपने सबसे नीचे बढर दिया है तो और फ्रेंड अगर उपर वाले चील में आपने जो सीट एलोटर आपको वही प्रवाइड कर देगा तो फ्रेंड फिर आप पूसा में सिविल इंजिनियर नहीं लेपाओगे भले ही आपकी रैंक कितनी भी अच्छी हो तो फ्रेंड आपको ये गलती नहीं करनी है इस पैटरन में आपको बिल्कुल भी नहीं भरना है तो दे नहीं mechanical engineering वो नीचे आप अपनी बिल्कुल preference को नीचे decreasing order में ऊपर से नीचे की तरह भरते जाओगे मतलब माली जो सबसれदा prefer करते हो सबसे बढ़र उस से जो थोड़ा कम प्रेफर करते हो सबसे भर उससे थोड़ा कम उसको तीसरे भर तो ऐसे फ्रेंड आपको choices को fill करते हु आपको यहां पर एक समझा रहा है कुछ इसी तरह से आप चोईस को फूल करोगे मां लिजे पूसा में सिविल इंजिनिंग सब ज़्यादा प्रूफर करते हो आप फिर पूसा में मां लिजे मेकैनिकल इंजिनरी उससे थोड़ा कम तो फ्रेंड ऐसी आपको अपनी चोईस की लिष्ट बनाके ऐसे आपको बिल्कुल इसी ओर्डर में आपको कांसलिंग में भरना है फ्रेंड अभी जब कांसलिंग की क्या कहते हैं डेट आ जाएगी और जब कांसलिंग आपके स्टार्ट हो जाएगी तो मैं इस पर एक और पर्टिकुलर वीडियो बनाऊंगा जिसमे मैं आपको बताऊंगो कि कांसलिंग की चीज़ों को बिल्कुल कैसे भरना है तो फ्रेंड इसके बारे में आप बिल्कुल टैंसर मत लीजेगा हाँ बस फ्रेंड आप अपनी लिष्ट तयार कर लीजे इस समय बिल्कुल पर्फेक्ट और में जैसा मैंने आज बताया कि प्र तो देखे फ्रेंड इस तरह से मैंने आपको यह दिखा दिया इसी तरह से बिल्कुल आपको प्रेफर करके भरना है आपको बिल्कुल भी गलत नहीं बरना है जो आपको सबसे ज्यादा प्रेफर करते हैं उसको आपको सबसे उपर रखना है और उसके बाद ऐसे नीचे की तरफ चले आना है तो देखिए फ्रेंड इस वीडियो में इतना ही और मैं आपको बता देना चाहूंगा मेरी और भी अलग-अलग वीडियो हैं उसके लिंक में डिस्किप्शन में दे रखे हैं पॉल टैक्निक्स रिलेटर जो भी वीडियो हैं और आगर आपको कोई भी मैं उन डाउसों को दूर करने की पूरी कोशिश करूंगा तो फ्रेंड आज की वीडियो में इतना ही धन्यवाद